Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope अच्छे होंगे। और आज की इस वीडियो में देखने वाले हैं हम महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ यूनिवर्सिटी है जो बनारस में है, ठीक है भाई बेटा, बनारस में है। और इस बनारस यूनिवर्सिटी को देखेंगे BCom 3rd year का 2021 का पेपर है। तो हमने 2021 में जो क्वेश्चन दिए थे वही क्वेश्चन पेपर में आए थे और वही बात करने वाले हैं 2022 में आने वाले क्वेश्चन जो हमने दे रखे हैं। उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बिल्कुल नीचे जाइए, आपको मिल जाएगा, या फिर आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं BCom first year second year third year 2021 में आने वाले क्वेश्चन। अब यहाँ हम बात करेंगे जो पेपर है 2021 का। मैं आपको प्रीवियस ईयर का पेपर इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि प्रीवियस ईयर के पेपर देखने के बाद अब, अब अंदाजा लगा सकते हैं कि 2022 में किस तरीके से क्वेश्चन बन सकते हैं, क्योंकि आपको प्रीवियस ईयर के पेपर देखना बहुत जरूरी बन जाता है यदि आप टॉप करना चाहते हैं, 85% प्लस लाना चाहते हैं तो ये बहुत जरूरी है। अब यहाँ मैं बात करने वाला हूँ, देखो पहला क्वेश्चन है, जो पहला जो पेपर का नाम है वो हो जाएगा इनकम टैक्स, मतलब जैसे आयकर बोलते हैं। तो BCom 3rd year में जो पेपर का इनकम टैक्स है इसको देखो ध्यान से, इसमें कैसा पेपर बना था 2021 में देख लो। महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ यूनिवर्सिटी वाले स्टूडेंट है। यहां बोला गया पांच प्रकार के, देखो पांच क्वेश्चन आपको करना है, 8 नंबर के हिसाब से 40 नंबर के हो जाते हैं। पांच क्वेश्चन आपको अटेंड करना है, 12 क्वेश्चन पूछते हैं, पांच क्वेश्चन आपसे करना है, जो भी आप कर सकते हो शॉर्ट में। पहला क्वेश्चन है कि आय को परिभाषित कीजिए, मतलब आय क्या होती है हमारी, इनकम क्या है, इनकम की परिभाषा डिफाइन करना है अपने। और साथ ही साथ यहां बोला गया है संकल कुल आय और कुल आय में अंतर क्या होता है, मतलब संकल कुल आय क्या होती है और कुल आय, इन दोनों में अंतर आपको बताना था। ये पहला क्वेश्चन पूछा गया। इसी प्रकार से दूसरा क्वेश्चन है कृषि आय का अर्थ क्या होता है, कृषि आय क्या होती है। यह कह रहा है प्रत्येक <clears throat> और बोला गया है ये कितने प्रकार की होती है, मतलब कृषि कितने प्रकार की आय होती है, मतलब कृषि आप आय बताएंगे और ये कितने प्रकार की आय होती है कृषि में, वो आपको बताना है। और कह रहा है किन्हीं किन्हीं ऐसी 10 आयु की व्याख्या कीजिए, कोई भी हो सकता है, 10 आयु की व्याख्या करिए जो जमीन से संबंधित हो और किंतु कृषि के आय ना हो, मतलब कृषि की आय ना हो लेकिन जमीन से संबंधित हो, ऐसी कोई 10 आयु के बारे में पूछा गया था। अब नेक्स्ट यहां क्वेश्चन पूछा गया है गत वर्ष क्या होता है, इसके अपवाद को बताइए, मतलब गत वर्ष क्या है, ठीक है, इसके बारे में बताना है। साथ ही साथ चौथा क्वेश्चन पूछा गया था एक व्यक्ति का निवास स्थान कैसे निर्धारित किया जा सकता है। एक व्यक्ति है उसका निवास स्थान, मतलब उसको कहां निवास करता है वो कैसे निर्धारित किया जा सकता है, उसके बारे में आपसे पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया, पांचवा क्वेश्चन देख ध्यान से देखिए, पांचवा क्वेश्चन पूछा गया कि <clears throat> पांचवा क्वेश्चन देखो, इसमें पांच क्वेश्चन में से बहुत सारे यहाँ देखो कुछ क्वेश्चन दे रखे हैं, शायद पांचवा क्वेश्चन ये है। या बोला गत वर्ष 2019 से 2020 के लिए श्री राम ने अपनी आयु का निम्नलिखित वितरण दिया कि भाई उन्होंने अपने आय बताया कि भारत के जो अर्जित और प्राप्त वेतन था वो इतने रुपए था, होटल का व्यापार था वो इतने रुपए में हुआ, लाभ मिला उन्हें होटल का, ये कुछ आय दे रखी है उन्हें, आप उसको स्क्रीनशॉट दे सकते हैं, मैं छोटा करके दिखा दूंगा, ठीक है, मैं छोटा करके दिखा देता हूं ताकि आपको इसको दिखाई बिल्कुल आराम से स्क्रीनशॉट ले सकें। ये पूरा क्वेश्चन हो जाता है पांचवा।
देखो इस तरीके से उन्होंने आय थी, तो ये क्वेश्चन आप सॉल्व करना, ठीक है। और बाकी इसका इंग्लिश वाला मैं आपको दिखा देता हूँ, छोटा और कर देता हूँ ताकि आपको पूरा दिखाई दे। देखो ये क्वेश्चन हो गया पांचवा, इस क्वेश्चन को स्क्रीनशॉट ले लो एक बार सभी लोग। इस क्वेश्चन का हिंदी में हो जाएगा ये वाला, इस साइड में पोर्शन हिंदी का है, इस साइड में इंग्लिश का है, आप देख सकते हो। इसको ले लो, इसको आपको देखो इस तरीके से क्वेश्चन पूछा है, इसको सॉल्व कर लेना एक बार बेटा, बहुत जरूरी है सॉल्व करना। अब मैं यहाँ आपको देखो छठा क्वेश्चन दिखाने वाला हूँ। छठा किस तरीके से क्वेश्चन पूछा गया था इनकम टैक्स में। देखो छठा क्वेश्चन बोला गया कि जो आयकर से पूर्णतः मुक्त आय क्या होती है, ठीक है, ये पूछा गया। और ऐसी किन्हीं दस आयों की व्याख्या करनी है जो आयकर से पूर्णतः मुक्त हो, ये आपको बता रहे हैं। नेक्स्ट सातवां क्वेश्चन जो पूछा गया, आप इस क्वेश्चन को आप देख सकते हैं, एक प्रकार का क्वेश्चन है, इसको सॉल्व करने के लिए बोला गया है। आ, मैं आपको यहाँ भी स्क्रीनशॉट लेने के लिए बोलूंगा कि आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि आपको अच्छी तरीके से समझ में आ जाए। ये यहाँ से यहाँ तक, उसके बाद में इसका देखो, इसका स्क्रीनशॉट ये है, बाकी का स्क्रीनशॉट यहाँ से लेकर यहाँ तक लीजिए ताकि आपको ये पूरा क्लियर हो जाए। चलो इतना स्क्रीनशॉट देखने के बाद ये पांच, और मैं आपको चलता हूँ इसका सातवें वाले क्वेश्चन, सात आठवें वाले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। इनकम टैक्स आठवां क्वेश्चन देखो यहाँ से स्टार्टिंग हो गया है, आप देख लीजिए। इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए एक बार, यहाँ से लेकर यहाँ तक कोई स्क्रीनशॉट ले लो ताकि ये क्वेश्चन आपको समझ में आ जाए। और वहीं आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं ताकि इस क्वेश्चन को आप सॉल्व करेंगे घर पे, क्योंकि बेटा स्क्रीनशॉट लेने से ये हो जाएगा कि आप इस क्वेश्चन को जरूर सॉल्व करना, ताकि आपको बेटा यदि परसेंटेज अच्छी लानी है, मतलब आपको टॉप करना है ना, तो आपको थोड़ी मेहनत जरूर करनी पड़ेगी। आप इस क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। देखो पूरा क्वेश्चन अब आ जाएगा यहाँ से लेकर यहाँ तक। देखो ये क्वेश्चन पूरा फर्स्ट छप जाएगा आपका, यहाँ से लेकर यहाँ तक आ जाएगा, और ये उसके बाद में अगले का क्वेश्चन यहाँ से लेकर यहाँ तक हो जाएगा, ठीक है। देखो बेटा ध्यान से, ठीक है, हो गया। चलो अब नीचे अब देखो इसके नीचे वाला क्वेश्चन आप देखेंगे, नमा क्वेश्चन देखो इस तरीके से दे रखा है, तो नमे क्वेश्चन को मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ थोड़ा जूमिंग करके। <clears throat> नमा क्वेश्चन दे रखा था, ये देखिए यहाँ बोला गया हानियों की पूर्ति एवं उनके आगे ले जाने वाले आयकर जो अधिनियम है 1961 में जो प्रावधान किया गया, ठीक है, प्रावधानों के बारे में आपको समझाना है, ये पूछा गया था। आयकर संबंधित अधिनियम दिया गया था। और उसका जो दसवां क्वेश्चन था वो था एक करदाता की सकल कुल आय में से दी जाने वाली जो कटौतियां हैं उससे आप क्या समझते हैं, किन्हीं दो की व्याख्या करनी है। साथ ही साथ कर नियोजन कर बचाने का एक वैधानिक एवं नैतिक साधन है, इसको कथन को स्पष्ट करना है। साथ ही साथ जो बात की जाए बारहवें क्वेश्चन की, वो है एक अग्रित कर, ठीक है, कह सकते हैं अग्रिम कर के भुगतान से आप क्या समझते हैं और इनको भुगतान करने संबंधित आयकर के प्रावधान को आपको समझना है। ये थे 2021 का पेपर, आप देख रहे हैं पूरा पेपर है। अब आपको शॉर्ट में यहाँ बता, यहाँ शॉर्ट हो गया बेटा, 12 क्वेश्चन में से आपको केवल कितने क्वेश्चन करने थे, 5 क्वेश्चन करने थे। अब यहाँ बात करने वाला हूँ दीर्घ क्वेश्चनों की बात। दीर्घ क्वेश्चन में आपको क्या क्या करना है, देखो यहाँ एक क्वेश्चन दे रखा है जो कह सकते हैं राधे श्याम था, एक कंपनी का सेवारत था, इस प्रकार से कहते हैं। और कंपनी ने प्राप्त उसमें इतने इतने महीने उसको भुगतान दिया करती थी, वो दे रखा है पूरा क्वेश्चन। आप इसको स्क्रीनशॉट लीजिए ताकि आप इस क्वेश्चन को सॉल्व करें। और इसके कुछ इसके उन्होंने कुछ शर्तें दे रखी है, तो उनकी इसको सुविधाएं थी, ये सुविधाएं दे रखी है, उन सुविधाओं के बारे में आपको सॉल्व करना है। यहाँ तक यहाँ तक क्वेश्चन देख सकते हैं। इसका इंग्लिश में क्वेश्चन ये दे रखा है। और इसका नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, आप देख सकते हैं ये दूसरा क्वेश्चन स्टार्ट हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन इस तरीके से क्वेश्चन पूछा गया था इसमें कि वार्षिक मूल्य को स्पष्ट रूप से समझाइए और मकान संपत्ति की आय निर्धारित करने के लिए वार्षिक मूल्यों में से घटाने जाने वाली जो स्वीकृति कटौती है उसका वर्णन करिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि व्यापार और पेशे के कर योग्य लाभों से आप क्या समझते हैं और एक व्यापारिक एक व्यापारी को लाभों की गणना करते समय कौन कौन सी कटौती का स्वीकृत करना पड़ता है, ये पूछा गया। और उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, चौथा क्वेश्चन आप एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए, चौथे क्वेश्चन का आपको सॉल्व करना होगा। देखो यहाँ से यहाँ लेकर यहाँ तक ये क्वेश्चन है, इसको ध्यान से देख लो, यहाँ से लेकर यहाँ तक ये चौथा क्वेश्चन है, इसको आपको सॉल्व करना है, ठीक है। उसके बाद में पांचवें क्वेश्चन की यदि बात की जाए तो पांचवा क्वेश्चन भी इसी तरीके से होगा। आप देख सकते हो इसको, पांचवें क्वेश्चन को यहाँ से लेकर यहाँ तक आप देख सकते हो, ये पूरा पांचवा क्वेश्चन है। मैं आपको दिख रहा हूँ, ये फिर साइड में हो जाता हूँ, देखो जस्ट दिख रहा है। चलो इस क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट ले लिया होगा आपने। अब उसके बाद में अगर इसका छठा क्वेश्चन भी आपको इसी तरीके से, ये भी पांचवा क्वेश्चन के अंतर्गत आएगा, ये पूरा पांचवा क्वेश्चन है देखो। और छठा क्वेश्चन को आपको दिखा देता हूँ, ये क्वेश्चन है बेटा छठा क्वेश्चन। देखो छठा क्वेश्चन पूछा गया, एक पक्षीय कर निर्धारित से आप क्या तात्पर्य है, एक पक्षीय कर क्या होता है, उसका निर्धारण किस प्रकार से होता है, वो आपसे पूछा गया। कर निर्धारण से किस प्रकार भिन्न है आपको ये बताना है। और साथ ही साथ जो नियमित कर निर्धारण होता है किस प्रकार से भिन्न है। और यहाँ बोला गया है जो एक पक्षीय कर निर्धारण किन परिस्थितियों में किया जाता है और इस प्रकार के कर निर्धारण के क्या परिमाण होते हैं और ऐसे कर निर्धारण को रद्द या फिर संशोधन करने के लिए करदाता के पास क्या उपाय है, तो ये आपसे पूछा गया। ये था 2021 का पेपर। यदि आप 2022 में पेपर देने वाले हैं तो सभी छात्रों से कहना चाहूंगा कि आप जाइए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में 2022 में आने वाले क्वेश्चन दे रखे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर देना, ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर करना। मिलते हैं तब तक बाय बाय दोस्तों।